हाई फ्रेंड्स मैं आप सभी का स्वाविट करता हूं नौट स्वी लूडर के एक और अन्थिप्रेनर्स रिंग में सो आगे बढ़ने से पहले डिसाइड कर लो कि आप हिंदी में कमफर्टेबल हो या इंग्लिश में कमफर्टेबल हो अगर आपको लगता है कि इंग्लिश चाहिए तो लेटेश वीडियो में इंग्लिश कॉपी भी डाली भी है अगर आप हिंदी में कमफर्टेबल हो तो यहां बनो तो आज बेसिकली बात होगी दो अलग-अलग चीजों की जो बहुत ही जार इंपॉर्टेट प्लाटफॉर्म माने जाते हैं एक investment type में एने की share market में है तो दो चीज़े आती है वहाती है अग्लिश चाहिए और security अब पहले जानते है कि यह क्या है तो सबसे पहले यह stock market के बहुत जाद डिमांडिंग चीज़ है दो और as an investment as an investor as a trader यह बहुत जादा important चीज़ रहती है दो मतलब दो प्ल तो आप्शन में भी वास्ट नंबर आप्शन को लखे तो कम्टी है क्या, कम्मुडिटी एक टाइप का ऐसा प्लाटफर्म है, जो बैसिक चीजों के लिए डील के लिए बनाया गया है, यह और इस टैप की बैसिक चीजे जिनको और छिजरो निस्ट या और एक्षेंड नहीं सब्सक्राइब की चीज़े अब आप सोच करोंगे इस सब चीजों का भी वियापास होता है क्या तो हाँ बिल्कुल विकॉज आपकी जो विसोर्कस बनके आता है वो कही ना कही इनी से बेसिक प्रोड़क्ट से मैनिफेक्ट्र होता है सो यह जो कंपनी को बनाता है आप बेसिकली कम्यूटी कम्यूटी में इन्वेस्ट करके उनी कंपनी की मदद करता है उन कंपनी को फायदा वा तो कंपनी में फायदा उन कंपनी को नुक्सान वा तो आपका भी नुक्सान अब बात आती इक्विटी में इक्विटी में उस टा लुकूण कि मोम पमांच टाइब की डिवाइज जो हंगा games एदिजितल, एक्रोनिक्स, connected H departure hedge EXenter और इस टाइब की चिज़िए में गिली है, मिलाब इस टाइब की company इस टाइब की चीज़िए रखती है अब बात अतीं equity में deal के से आती है So, बहुत सा ही major companies अतनी true क्रंसी पेकाम करती है जहाँ प्राचिति कशर्ण क्रंसी में equity के थू invest कर देते है basically somos share market जैसे ही तो आप पे उनकी currency में invest करो उनको फाइदावा आपको फाइदा उनको नुक्सान मैं आपको नुक्सान तो यह बेसिकल होता है एक कमेंडिटी का डिफरेंस और एक इक विटी का डिफरेंस जैसा कि मैंने बताया कि इनके ऑप्शेंज बहुत ज़्यादा वास्ट होते हैं जो कि बहुत जादे ज़्यादा अच्छी चीज हो दोनों में फेस के बाद में में बात करते हैं तहरे कि इन में किस टाइब के इन्वेस्टर आप करना चाहता है तो अगर आप एक शॉट टम इन्वेस्टर है और चाहते हैं कि आपको जब्विक रिफर्ण भी ले आपको मार्केट से कोई निना देना नहीं है आपको बस थोड़ा बहुत क्विक रिफर्ण चाहिए जो कम्मुनिटी बेस्ट होती है विकॉज वहां पर दीरे दीर पाइस बढ़ जाता है तो इस टाइप से क्विक रिफर्ण के तौक पर माना जा सकता है एक्विटी में कही ना कहीं लॉंग टर्म मेंबर्शिप प्लस एक मतलब ट्रस्ट लॉंग टर्म बट डेफिनेट प्रफिट देख जाता है विकॉज पाइस चांसे कम जाता है चांसे कम बन जाता है कि प्रोफित धड़ल्डेस हो सकता है नुपसान भी धड़ल्डेस हो सकता है दोना चीजे मैने करती है फिर इसके बाद में आते है कम्मिनिटी के टिप्स तो यहां पे future and forward को लेकी चीज़े देखी जाती है, यहां पे इस type की चीज़ें देखी जाती है, वहीं अगर आप देखेंगे इस equity नो, तो आपे share exchange और shareholder को priority type पे रखा जाता है, फिर इसके बाद मैं वही चीज़ एक आखरी में गिना दू, जो कि important है, price exchange का जिससे मनद बत है, community short period time के लिए, equity long period of time के लिए, अब बात आती है अपको investment किस में कखने चाहिए, तो मैं कहता हूँ, दोनों में करो, because दोनों में करो गे, तब ही एक real market का idea आये आए आपको, so यह थी छोटी मोटी tip, मैं में छोटा मोटा में डिफरेंस, छोटा मोटा में एड़्वाइस, जो मैं आंट्रपर्नाजरीन में अपसर शेयर करता रहता हूँ, समझ भी ए तो वीडियो लाइक कर दो, वीडियो शेयर कर दो, वीडियो ए चैनल को सस्क्राइब कर दो, हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए, बाबाए.